Hey guys welcome back to my channel nizizindagi by pavi। तो हाजिर हूँ एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। चैनल पर नया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली सभी इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आज मैं बात करने वाली हूँ LLB करने के छः बड़े फायदों के बारे में। अगर आप LLB करने जा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि LLB करने से आपको क्या फ़ायदे हो सकते हैं, किस क्षेत्र में आप अपना करियर बना सकते हैं। तो सबसे पहले इसको जाने कि LLB करने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं, तो उसके बारे में मैं आज आपको बताऊँगी। इससे पहले की वीडियो में मैंने आपको बताया था LLB का फुल फॉर्म क्या होता है। तो सबसे पहले आप ये जानें कि LLB का फुल फॉर्म क्या है, फिर उसके फ़ायदों के बारे में जानें कि LLB करने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो LLB के कोर्स के बारे में मैं आपको बताऊंगी। सबसे पहले कि LLB कितने साल का कोर्स होता है। LLB तीन और पाँच साल का कोर्स होता है। तीन साल का कोर्स आप ग्रेजुएशन के बाद कर सकते हैं। ये बीए के बाद आप b.com के बाद बीएससी के बाद आप तीन साल का ग्रेजुएशन कोर्स कर सकते हैं LLB का। ये ट्वेल्थ के बाद भी होता है, जिसमें आप BA plus LLB, BCom plus LLB ये कर सकते हैं। ये पाँच साल का आपका कोर्स होगा। और अब मैं बात करती हूँ कि LLB करने वाले छात्रों के अंदर क्या विशेषता होनी चाहिए। कुछ विशेष विशेषताएं उनके अंदर होती हैं। वो अच्छे वक्ता होते हैं, अच्छे श्रोता होते हैं, अच्छी अपनी बातों को कहने वाले, सुनने वाले भी होते हैं, दूसरे की बातों को सुनने वाले भी होते हैं, बुद्धिमान और चतुर होते हैं। भाई आपका दिमाग बहुत ज़्यादा चतुर होना चाहिए, बुद्धिमान होना चाहिए, तभी आप वकालत करने के लिए आगे बढ़ें। दूसरों को दूसरे के सामने अपनी बात रखने वाले होने चाहिए, जैसे जज और सब दूसरे वकीलों को अपनी बात को समझाने वाले होने चाहिए, अपनी बातों को समझा सकें। अब मैं बात करने वाली हूँ कि LLB करने के क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो आप तो आप ये जान लें कि LLB करने के बाद आप बेरोजगार नहीं रह सकते हैं। प्रैक्टिस में भी बच्चा होता है तब भी वो कुछ ना कुछ अपना इनकम करता है। तो सबसे पहले जो पोस्ट निकलती है वो है बैंक के लिए। बैंक में भी एडवोकेट की आवश्यकता होती है। हर बैंक, प्राइवेट बैंक हो या आ, सरकारी बैंक हो, गवर्नमेंट बैंक हो, वो अपना एक अधिवक्ता, अपना एक एडवोकेट रखता है। तो इसमें जो पोस्ट निकलती है उसको बोलते हैं SO, special officer in bank. इसमें जो बैंक के लिए एडवोकेट की वैकेंसी होती है वो निकलती है। उसमें फिफ्टी परसेंट आपको चाहिए होता है कि आप LLB पास आउट हो और आपका फिफ्टी परसेंट LLB में होना चाहिए। तो बैंक एक अपना पर्सनल वकील रखती है, उसमें जो पोस्टें निकलती है उसमें आप अप्लाई करिए और इसमें आप अपना करियर बना सकते हैं। इसमें भी जो सैलरी होती है वो पचास हज़ार से ऊपर ही होती है। तो आप इसमें अपना अप्लाई करिए और एक अच्छी सी अपॉर्चुनिटी को प्राप्त कर सकते हैं। सेकंड जो ऑप्शन है वो है जैक। भारतीय सेना में भी एडवोकेट और जज की आवश्यकता होती है, ज़रूरत होती है। उसमें जो पोस्ट निकलती है उसको जैक की परीक्षा बोलते हैं। इसमें जो आप अप्लाई करने की आपकी उम्र होती है वो सत्ताईस साल से आ, मतलब सत्ताईस साल तक होती है। तो सत्ताईस साल तक आप इसको भर सकते हैं फॉर्म को। और जैक का जो फॉर्म होता है वो भारतीय सेना के लिए होता है। इसमें भी एडवोकेट और जज की ज़रूरत पड़ती है। तो आप इसको भी अप्लाई करके आप अपना अच्छे एक अच्छा सा करियर सेट कर सकते हैं। तो तीसरा जो है वो है ए डी पी ओ, सरकारी वकील, जिला हर ज़िला में एक जज होता है, जज के नीचे सरकारी वकील काम करता है। एपीओ जो पोस्ट होती है, असिस्टेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसर की जो पोस्ट होती है, वो भी सरकारी वकील के लिए होती है। सरकारी अभियोजन अधिकारी की पोस्ट होती है, उसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। और हर एक ज़िला में एक सत्र न्यायालय होता है, सेशन कोर्ट होती है, उसमें जज होता है, जज के नीचे सरकारी वकील काम करता है। तो एपीओ और एडीपीओ दो भर्तियाँ निकलती हैं जिसमें आप अप्लाई कर सकते हैं और अपना करियर बना सकते हैं। जो आपका चौथा बेनिफिट है वो है जॉब इन प्राइवेट कंपनीज। आपका जो प्राइवेट कंपनी होती है उनके साथ आप जॉब कर सकते हैं। हर एक प्राइवेट कंपनी होती है जो अपना एक अलग से वकील हायर करती है, उनकी वैकेंसी निकलती है, उनका उनका जो पोस्ट निकलती है उसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं और अपना करियर सेट कर सकते हैं। जो पांचवा बेनिफिट है वो है सीजे और एडीजे, एडिशनल डिस्ट्रिक्ट जज की पोस्ट निकलती है। पीसीएस जे रैंक की पोस्टें होती हैं, सीजे की जे जज की पोस्टें निकलती हैं, आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं और एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मतलब प्राप्त कर सकते हैं। हाँ, मेहनत तो हर क्षेत्र में है, हर फील्ड में है, आपको मेहनत करनी पड़ेगी तभी आपको ये सारी पोस्ट हासिल होंगी। जो जज की पोस्ट होती है वो बहुत बड़ी पोस्ट होती है, ये पीसीएस रैंक की होती है, तो इसको पास आउट करना थोड़ा मुश्किल होता है। इसमें दो एग्ज़ाम होते हैं और इंटरव्यू भी होता है और इसको क्रैक करना थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन मुश्किल कुछ भी नहीं है। अगर आप ठान लें कि आपको कुछ करना है तो आप कर सकते हैं। और छठा जो होता है बेनिफिट वो है प्रैक्टिस, प्राइवेट प्रैक्टिस कर सकते हैं। प्राइवेट प्रैक्टिस करके आप टैक्स के लॉयर बन सकते हैं, क्रिमिनल लॉ के लॉयर बन सकते हैं, वुमेन लॉ के लॉयर्स बन सकते हैं। तो प्रैक्टिस एक प्राइवेट प्रैक्टिस होती है जिसमें आप किसी बड़े अधिवक्ता के अंडर में रह के प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं। उनके अंडर में रह के प्रैक्टिस करने के बाद आप, अगर आपने बीकॉम ले रखा है ग्रेजुएशन में या फिर आपने LL.B में लास्ट ईयर आपको एक चूज़ करना पड़ता है सब्जेक्ट जिसमें आप क्रिमिनल लॉ ले सकते हैं या टैक्स का लॉ ले सकते हैं या फिर वुमेन लॉ ले सकते हैं और बहुत सारे लॉज होते हैं जो इसको आप चूज़ करते हैं और एक आप अपना एक अलग से फील्ड चूज़ कर लेते हैं कि हमको इस फील्ड का लॉयर बनना है। तो आप एक प्राइवेट प्रैक्टिस, अगर आप इन सब प्रैक्टिस मतलब इन सब जॉबों में अपना करियर बना बना लिए हैं लेकिन आपका करियर सेट नहीं हुआ है, तब भी आप बेरोज़गार नहीं रहने वाले हैं। तब भी आप एक प्राइवेट प्रैक्टिस के करके और एक अच्छे से अधिवक्ता बन सकते हैं, अलग से एक लॉयर बन सकते हैं जो प्राइवेट ही तौर पे होता है। वो आप अपना कहीं पे चैम्बर डालिए जी लीजिए या फिर किसी सीनियर वकील के अंडर रह के आप खुद का अपना काम कर सकते हैं। तो ये थे बेनिफिट जो आपके काम आने वाले हैं LL.B करने के बाद। तो ये जो प्राइवेट प्रैक्टिस वाला मैंने आपको लास्ट में बताया, मोस्टली अधिवक्ता ये इसको <laughs> इजी तौर पे समझते हैं कि किसी सीनियर के अंडर में रह लेते हैं और प्रैक्टिस कर लेते हैं, फिर उसके बाद अपना खुद का काम चालू कर देते हैं, खुद का काम करना चालू कर देते हैं। लेकिन जो बाकी की पोस्टें हैं उसमें आपको एग्ज़ाम देने पड़ेंगे और उसमें प्री मेंस होते हैं, इंटरव्यू भी होते हैं कुछ एग्ज़ाम में, तो उनको सबको क्रैक करना होता है। थोड़ा डिफ़िकल्ट होता है, लेकिन वही है कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती तो आप कोशिश करते रहिए और इन एग्ज़ामों को निकालने की कोशिश करिए। बाकी जो मैंने आपको फ़ायदे बताए हैं, वो बहुत ज़्यादा बेनिफिट हैं और अगर आप कहीं से भी प्रैक्टिस करते हैं ना मतलब लॉ करने के बाद कहीं भी प्रैक्टिस करते हैं तो आप कभी भी मतलब बेरोज़गार नहीं रहेंगे, कुछ भी ना कुछ कमाते ही रहेंगे। तो ये सारे फ़ायदे मैंने आपको बता दिए हैं और क्या बच्चे के अंदर योग्यता होनी चाहिए LLB करने की, वो भी मैंने आपको बता दिया है कि क्या LLB करने से पहले बच्चे के अंदर क्या योग्यता होनी चाहिए। अगर बच्चा एक्टिव नहीं है तो वो लॉ ना करे, दूसरों के सामने अपने बात नहीं रखना चाह जानता है तो वो भी मतलब लॉ करने में उसको थोड़ा दिक्कत होगी, हिचकिचाएगा। तो अगर बच्चा चतुर है, सब कुछ है, उसके अंदर ज्ञान है तो वो लॉ कर सकता है। तो फ्रेंड, अगर वीडियो आपको ज़रा से भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने लॉ फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिल सके। यार, वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगती हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करते जाइएगा, वीडियो को लाइक करते जाइएगा और भी बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके पास लाऊंगी, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि।